Hi friends, this is Sunil Thalreja from Thalreja English Speaking Classes. Friends, आज का फ्रेज है Try Once Best. Try Once Best का मतलब होता है पूरी कोशिश करना, अपनी तरब से पूरी कोशिश करना. कई वार हम बोलते हैं कि मैं अपनी तरब से पूरी कोशिश करूँगा, उसने अपनी तरब से पूरी कोशिश नहीं की, सरकार अपनी तरब से पूरी कोशिश कर रही है, तो इसके लिए क्या यूज करेंगे? Try Once Best. Once का मतलब क्या होता है? Once की जगह क्या लगाना होता है? Pagyasiw लगाना होता है. तो I के साथ क्या लगाओगे? My, he के साथ क्या लगाओगे? His, She के साथ Her, यह लगाओगे हैं, We के साथ Are, You के साथ Your, और They के साथ Their. जैसे मैं अपनी तरब से पूरी कोशिश करूँगा, तो क्या बोलेंगे? I will try my best. टेंस का द्यान रखना बढ़ेगा. Will shield दोनों लगा सकते हैं. वह अपनी तरब से पूरी कोशिश करेगा, तो क्या बोलेगा? He will try his best. तो मैं अपनी तरब से पूरी कोशिश करनी चाहिए, तो क्या बोलेंगे? You should try your best. आज कर एक और नहीं चीज़ उसमें आरी, try level भी यूज़ कर लेते हैं, जैसे I shall try my best की जगा और क्या दिख सकते हैं? I shall try my level best. तो दोनों का एक ही मतलब है, आप दोनों use कर सकते हैं, ठीक? जैसे उसे अपनी तरब से पूरी कोशिश करनी चाहिए, चाहिए मतलब should, बोलो, he should try his best, या he should try his level best. विध्यार्थियों को अपनी तरब से पूरी कोशिश करनी चाहिए, विध्यार्थी ज़्यादा होगे students, तो plural में आपको यह लगाना पड़ेगा, there, तो क्या बोलेंगे? Students should try their best, या students should try their level best. अगर non-living thing आजाए, जैसे government, जैसे सरकार अपनी तरब से पूरी कोशिश कर रही है, तो आप क्या बोलोगे? The government is trying its best, या the government is trying its level best. पुलिस अपनी तरब से पूरी कोशिश कर रही है, तो क्या बोलेंगे? पुलिस को plural मिलेते हैं, तो क्या बोलेंगे? The police are trying their level best. चलिए, एक सेंटेस आपके लिए, होमवग के लिए, लिखो, हम बादा नहीं कर सकते हैं, पर हम अपनी तरब से पूरी कोशिश करेंगे. तो यह आपका होमवग देखें, आपको यह रूल आया की नहीं आया? तो यह इसका अंसर आप comment box में answer type करेंगे. तो friends, आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं. नेक्स वीडियो में till then, good bye.